हेलो welcome back, कैसे हो सभी को? तो पिछली वीडियो में हमने यूज़र को रिस्ट्रिक्शंस दी थी कि कौन से राउट्स वो एक्सेस कर सकता है और कौन से राउट एक्सेस नहीं कर सकता। तो इस तरह की चीज़ें हमने रखी थी। और अगर हम laravel blog यहाँ ट्रेलो के ऊपर जाएं तो हमने तो यहाँ पर अभी मेनली हम इस सेक्शन के ऊपर काम करेंगे जहाँ पे हमने लिखा है comment and reply section with approval, क्योंकि हो सकता है कि एक पर्टिकुलर कोई बंदा कमेंट कर रहा हो, वो बैड कमेंट कर सकता है और हमें उस चीज़ का ना पता लगे तो वो आ, हमारे ब्लॉग के लिए अच्छा नहीं है। और हो सकता है वो लिंक्स वगैरह ऐड कर रहा हो, ऐसी कुछ चीज़ें ऐड कर रहा हो जो कि हमारे ब्लॉग के लिए सही ना हो, ठीक है। तो यहाँ पे इनके लिए हम क्या कर सकते हैं, हम एक अप्रूवल सिस्टम लगा सकते हैं जहाँ पर कि हमें सारे के सारे कमेंट्स मिलेंगे विद हम रख सकते हैं कि जैसे कि मान लो किसी ने बंदे ने कमेंट किया तो वो एक पेंडिंग सेक्शन में रहे, जब उसको हम अप्रूव कर दें तो उसके बाद में वो वहाँ पे शो होना शुरू हो, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें रख सकते हैं हम। और इसका एक और भी फ़ायदा है कि मान लो अगर कोई बंदा आकर हमारे वेबसाइट के ऊपर हज़ारों कमेंट कर रहा है तो इस तरीके की चीज़ें हम उसको पेंडिंग में देख लेंगे कि ये ये बंदा जो है वो आ, मतलब लगातार कमेंट कर रहा है, अलग अलग या गलत गलत कमेंट कर रहा है, तो वो सारी चीज़ें हम एक पेंडिंग सेक्शन के अंदर रख लेंगे। बाद में जो भी हमें कमेंट अप्रूव करने हैं वो कर लेंगे और बाकी हम डिलीट भी कर सकते हैं और इस तरह की चीज़ें रख सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, जैसे कि अगर हमारे डाटाबेस के अंदर हम चेक करें तो यहाँ पे मेनली जो हमारी कमेंट्स की टेबल है, यहाँ पर यूज़र आईडी और नेम, ईमेल, कमेंट और पेरेंट आईडी यहाँ पे दी गई है। हम एक इनम वैल्यू भी रख सकते हैं यहाँ पे, जिसमें कि हम बता सकते हैं कि वो पर्टिकुलर कमेंट पेंडिंग में है या वो अप्रूव हो चुका है, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें हम रख सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम ऐड कर लेंगे और इसके साथ साथ मैं डायरेक्टली डाटाबेस के अंदर जाऊँगा। सबसे पहले माइग्रेशन के अंदर जाएंगे और यहाँ पे जो हमारी कमेंट्स वाली टेबल है इसको मैं ओपन कर लूँगा। और यहाँ पे जैसे आ, जो पेरेंट आईडी है इसके बाद में हम क्या करेंगे, एक इनम वैल्यू ऐड कर लेंगे यहाँ पे टेबल, और यहाँ पे रखेंगे इनम वैल्यू, ठीक है। इनम वैल्यू में आपको आ, दो चीज़ें देनी होती हैं। पहला आपका कॉलम का नाम रहेगा, बाद में आपका एक एरे रहेगा जो कि आप वैल्यू रखना चाहते हैं, ठीक है। ये दो चीज़ें आपको पास करनी है। तो सबसे पहले हम इसको लिख लेंगे स्टेटस, ठीक है, कि ये स्टेटस है। और इसके बाद में हमें एरे पास करना है जो कि हमारी अलाउडेड वैल्यू है कि इनम वैल्यू के अंदर कौन कौन सी वैल्यू हमें फिल करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हमें फिल करना हो जैसे कि पेंडिंग और अप्रूवल और इस तरह की अगर हमें कोई चीज़ें रखनी हो तो हम यहाँ पे रख सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले हो गया पेंडिंग एंड यहाँ पे सेकंड हम लिख देंगे अप्रूव, ठीक है। अप्रूव की स्पेलिंग ठीक है, एक सेकंड मेरे को स्पेलिंग चेक करनी पड़ेगी, अप्रूव कई बार कंफ्यूज होता, सही है। तो यहाँ पर अप्रूव हमारा हो गया है। इसके बाद में जैसे कि हमें बाय डिफ़ॉल्ट कोई वैल्यू पास करनी हो, जैसे कि मान लो अगर कोई भी न्यू कमेंट होता है हमारा, तो हमें क्या है उसको एक पेंडिंग स्टेट में रखना है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, डिफ़ॉल्ट के अंदर हम पास कर देंगे पेंडिंग, ठीक है। यहाँ पे कोई एरे वगैरह पास करने की जरूरत नहीं है, ये डायरेक्टली इस वैल्यू को चेक करेगा, इससे मैच है तो इसको डिफ़ॉल्ट वैल्यू ऐड कर देगा। जब भी कोई बंदा कमेंट करेगा तो उसका जो डिफ़ॉल्ट स्टेटस है वो पेंडिंग रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ क्लियर हो गई होगी आपको। अब जैसे कि मान लो कोई इस तरह का अगर कोई चीज़ होती तो मैं डायरेक्टली उसको यहाँ पर इनको ऐड करके अल्टर टेबल में ऐड नहीं करता हूँ, अल्टर टेबल माइग्रेशन नहीं करता हूँ मैं, मेनली मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ, प्लस मेरा जो डाटाबेस है उसके अंदर मैं इसको ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। लेकिन जब हमारे पास एक पर्टिकुलर जैसे मान लो हम लाइव सर्वर के ऊपर एडिटिंग कर रहे हैं, कई बार क्या होता है कि जैसे मान लो कई लोग ऑफलाइन प्रोजेक्ट पे काम करते हैं, लेकिन जब चेंजेस बहुत ज़्यादा हो, मान लो अभी आज कुछ चेंज किया है, एक घंटे बाद में फिर आपको कुछ चेंज करना पड़े, फिर दूसरे घंटे आपको कुछ ज़्यादा चेंज करना पड़े, तो आप ऑफलाइन सर्वर पे काम नहीं कर सकते, फिर आपको लाइव सर्वर पर ही काम करना पड़ता है। तो लाइव सर्वर पर एडिटिंग के लिए आप इस चीज़ को फॉलो कर सकते हैं अगर आप करना चाहें कि मान लो यहाँ पर अल्टर अल्टर माइग्रेशन का यूज़ कर सकते हैं, उसके बारे में बाद में बात करेंगे, ज़्यादा लंबा चौड़ा सिस्टम है वो। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक और एक्स्ट्रा हम कॉलम ऐड कर लेंगे जिसका नाम रखेंगे हम यहाँ पे स्टेटस, और ये मैं मैनुअली कर रहा हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे इसको हम दे लेंगे ई नम टाइप। तो यहाँ पे ई नम देख लेते हैं कहाँ पर है, ई नम ई नम ई नम, ये रहा ई नम, और यहाँ पे हम वैल्यू पास करेंगे, कोमा लगाकर हम वैल्यू यहाँ पे पास कर सकते हैं कि हमें कौन कौन सी वैल्यू चाहिए, ठीक है। तो हमें कौन कौन सी वैल्यू चाहिए, हमें चाहिए कोटेशन देंगे हम, सबसे पहले हमें चाहिए पेंडिंग, ठीक है, और कोमा लगाएंगे, दूसरी जो वैल्यू हमें चाहिए होगी अप्रूव, ठीक है, अप्रूव, ठीक है। तो ये दो वैल्यू हमें चाहिए, और बाद में जो लास्ट में यहाँ पे डिफ़ॉल्ट वाला सेक्शन है इसके अंदर भी हम चेंज कर लेंगे और इसमें कस्टम वैल्यू हम पास कर देंगे, और कस्टम वैल्यू में हम दे देंगे पेंडिंग, ठीक है, और ओके प्रेस करेंगे, यहाँ से सेव कर लेंगे, ठीक है। तो अभी हमारे पास एक एक्स्ट्रा कॉलम हाँ यहाँ पे ऐड हो गया है। अगर यहाँ से शिफ्ट होके एक बार इसको चेक करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेटस नाम से इनम डाटा टाइप है हमारे पास में, और इसके अंदर दो हमने वैल्यू यहाँ पे दी हुई है, और यहाँ पर इसमें पेंडिंग हमने रखा हुआ है, ठीक है। तो इसको अलाउ नल भी हम हटा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे नल वैल्यू नहीं लेगा ये, डायरेक्टली ये पेंडिंग यहाँ पे डिफ़ॉल्ट वैल्यू पास कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये वाला काम हो गया है। जैसे कि मान लो अभी कोई कमेंट करके देखें तो जैसे कि हम जाएंगे अभी लारा ब्लॉग के ऊपर और।
यहाँ पे किसी एक पर्टिकुलर पोस्ट के अंदर जाते हैं, तो यहाँ पे हम लिखते हैं टेस्ट एंड यहाँ पे टेस्ट जीमेल एंड यहाँ पे कुछ भी टाइप कर देते हैं और सबमिट करते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो कमेंट है वो यहाँ पे आ गया है। और अगर हम डाटाबेस के अंदर चेक करें तो आप यहाँ देखेंगे कि हमें यहाँ पे पेंडिंग ऑटोमेटिक मिल रहा है। बाद जो भी अपने पीछे के जो कमेंट थे वो सारे यहाँ पे पेंडिंग दिखा रहा है, क्योंकि हमने वहाँ पे एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू पास की हुई है, ठीक है। तो जो भी हमने नया कॉलम ऐड किया है उसके अंदर ऑटोमेटिक पेंडिंग हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो ये फ़ायदा है जब भी हम डिफ़ॉल्ट वैल्यू ऐड करें तो पीछे के जो कॉलम हैं उनका आ, कोई एक डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट करनी पड़ती है। अगर नल रखते हैं तो हो सकता है कि बाद में अगर हम कोई इस तरह की चीज़ें लगाएं तो वहाँ पर वो दिक्कत कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें हो गई हमारी। तो अब नेक्स्ट चीज़ आती है कि जो हमारा यहाँ पर साइड बार है, यहाँ पे हमें दिखाना चाहिए कि जो पर्टिकुलर कमेंट्स कितने आए हुए हैं, कितने अभी पेंडिंग में हैं और ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से हटाएंगे और हमें एक नया सेक्शन ऐड करना पड़ेगा। तो हम डायरेक्टली जाएंगे व्यू के अंदर और यहाँ पे व्यू सेक्शन के अंदर हम जाएंगे बैक पैनल के अंदर और यहाँ पर हम क्या करेंगे, डायरेक्टली एक कैटेगरी वाले सेक्शन को यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं। ज़्यादा कॉपी पेस्ट वाला ही काम हो रहा है, चेंजेस करने पड़ेंगे हमें बाद में। तो यहाँ पे मैं इसको कर लूँगा पेस्ट, ठीक है, और इसको मैं पास कर दूँगा कमेंट्स, ठीक है। और कमेंट्स हो गया यहाँ पे, आ, ये सारे कमेंट्स वाले सेक्शन आ गए। ट्रेस वाला तो मेरे ख्याल से हमें रखना नहीं है, आ, हमें क्रिएट भी नहीं रखना है, तो यहाँ पर मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। क्रिएट का हम नहीं रखेंगे, चलो एक बार डिलीट कर देते हैं इसको, बाद में देख लेंगे अगर कोई ज़रूरत पड़ेगी तो। एडिट हमें करना है, जो भी हमारा जो पर्टिकुलर कमेंट आता है उसको हमें एडिट करना पड़ सकता है कि कुछ उसमें तो थोड़े बहुत चेंजेस करने हो या वो लिंक लगा रहा है तो उस लिंक को हटाना और सेव करना, तो इस तरह की चीज़ें हम रख सकते हैं। इंडेक्स हो जाएगा हमारा, इंडेक्स हमें चाहिए होगा, ट्रेस भी हमें नहीं चाहिए, हम नहीं रखना चाहते ट्रेस को, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, डिलीट कर लेंगे इसको भी, ठीक है। तो यहाँ पे इंडेक्स के अंदर हम जाएंगे, जहाँ पर हमने यूज़ किया हुआ है कैटेगरी, यहाँ इसको फाइंड करेंगे और यहाँ पर कंट्रोल आर प्रेस करूँगा मैं, तो यहाँ पे हम कैटेगरी की जगह यहाँ पे लिख देंगे कमेंट, ठीक है। और इसको हम रिप्लेस ऑल कर देंगे और यहाँ पर कैटेगरीज देखेंगे हम, कटे कैटेगरीज कैटेगरीज नहीं है, ओके, स्मॉल कैटेगरी देखते हैं, के कैटेगरी यहाँ पे अवेलेबल है, तो इसको मैं सी छोटा कर देता हूँ इसका, ठीक है। तो यहाँ पे comment create and comment trace वाला जो सिस्टम है, इन दोनों को हम यहाँ पे रिमूव कर देते हैं। यहाँ पे ट्रेस वाले को मैं रिमूव करता हूँ, क्रिएट भी हमें नहीं करना है एक बार के लिए, इसको हम डिलीट कर देते हैं यहाँ से। तो यहाँ पे ऑल कमेंट्स हो गया, हमारा नेम हो गया, स्लग हमारा यहाँ पे हो गया। तो इस सेक्शन को वैसे ये वाला जो सेक्शन है यहाँ पे हमारे सारे कमेंट्स आएंगे और यहाँ पे वेरिएबल हमारा हो जाएगा कमेंट, ठीक है। तो कमेंट में हमारे पास बेसिकली कमेंट का बॉडी है, ठीक है, कमेंट की बॉडी है जो हम शो करवाएंगे और हमें उस पर्टिकुलर पोस्ट का ऊपर भी कमेंट देना पड़ेगा, ठीक है। तो हम कमेंट की बॉडी यहाँ पे एक बार शो करवा लेते हैं और कमेंट्स अलग नहीं चाहिए हमें, कमेंट की आईडी हमारी हो जाएगी, कॉपी करते हैं इसको, ठीक है। एडिट वाला सेक्शन है ये और एक डिलीट वाला सेक्शन हो जाएगा जिसमें हम डिलीट करेंगे इस कमेंट को और बस इतना ही ज़्यादा है, बाकी तो कुछ एक्स्ट्रा चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। अब मेन बात आती है कि ये वाले जो सेक्शन है हमारे अवेलेबल है या नहीं, ठीक है। तो हम जाएंगे डायरेक्टली राउट्स के अंदर, तो राउट सेक्शन के अंदर हम जाएंगे और हमारा जो वेब है इसके अंदर हम जाएंगे। ओके, यहाँ पे राउट्स में मेरे को कुछ गड़बड़ लग रही है, हाँ एडमिन राउट्स के अंदर हम जाएंगे। तो यहाँ पर आ, हमारा कमेंट्स वाला सेक्शन हम देखते हैं कि यहाँ पे कमेंट सेक्शन मेरे ख्याल से अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पे जैसे पोस्ट के राउट हो गए और टैग्स के राउट हैं, कैटेगरी की राउट है, परमिशन हो गए, तो यहाँ पे इसको हमें बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कमेंट्स राउट, ठीक है। तो हमें चाहिए जो जो राउट चाहिए हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। यहाँ पे हम गेट राउट चाहिए जिसमें हमारे रहेंगे सारे कमेंट्स एंड यहाँ पे हम पास कर देंगे इसको जो भी हमारा कंट्रोलर रहेगा। जैसे कि मान लो हम कंट्रोलर यहाँ पे क्रिएट किया होगा हमने, तो एक बार इसको एंड कर लेते हैं यहाँ पे और यहाँ पे चेक कर लेते हैं कोई कमेंट का कंट्रोलर हमने बनाया या नहीं बनाया। तो यहाँ पे हम जाएंगे एचटीटीपी के अंदर, कंट्रोलर्स के अंदर, और यहाँ से हम जाएंगे ब्लॉग के अंदर, सॉरी यूज़र के अंदर। तो यहाँ पे हमने कोई कमेंट कंट्रोलर ऊपर नहीं बनाया, यहाँ पर हमारा कमेंट कंट्रोलर अवेलेबल है, ठीक है। तो हमें डायरेक्टली कमेंट कंट्रोलर पास करना है यहाँ पे, तो हम लिखेंगे comment controller, comment controller at the rate index method, ठीक है। जहाँ पर भी आ, मतलब ये वाले जो कमेंट्स हैं हमें जहाँ पे कमेंट्स मिलेंगे वो हमारा डायरेक्टली इस कमेंट कंट्रोलर के ऊपर जाएगा। तो यहाँ पे कमेंट कंट्रोलर के अंदर देखें तो हमारे पास ओनली स्टोर मेथड अवेलेबल है। तो इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे पब्लिक फंक्शन, यहाँ पे लिखेंगे इंडेक्स एंड यहाँ से हम क्या करेंगे, सारे के सारे कमेंट्स रिटर्न कर देंगे, रिटर्न व्यू। यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम जाएंगे बैक पैनल के कमेंट इंडेक्स के अंदर और यहाँ पे कमेंट कॉम्पैक्ट में पास कर देंगे, कॉम्पैक्ट की जगह हम पास कर देंगे इसमें विद, और यहाँ पे हम पास कर देंगे कि हमें भेजने हैं कमेंट्स, ठीक है। तो यहाँ पे हमें वैल्यू पास करनी है कमेंट्स एंड जो भी हमारा नेम वेरिएबल रहेगा, और यहाँ पे हम लिखेंगे कमेंट कोलन कोलन ऑल, ठीक है। और इसको हम यहाँ से सेव कर लेंगे और इसको थोड़ा सा ये कर लेते हैं ड्रेसिंग, क्योंकि इससे थोड़ा सा ज़्यादा आसान हो जाता है कोड समझना। तो यहाँ हमने बेसिकली किया क्या है, व्यू यहाँ से सेंड किया है किसके साथ में, कमेंट्स वेरिएबल के साथ में, जिसके अंदर सारा सारे कमेंट हमारे अवेलेबल हो जाए, वो पेंडिंग हो या चाहे वो अप्रूवल हो, वो सारे के सारे कमेंट अवेलेबल होंगे हमारे, ठीक है। हमें लेटेस्ट चाहिए तो हम यहाँ पे लेटेस्ट पास कर देंगे और यहाँ पे ऑल की जगह हम पास कर देंगे गेट, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे जो जो भी लेटेस्ट कमेंट मतलब रिसेंटली जो भी कमेंट है वो हमें यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। सेव करेंगे इसको और यहाँ से पर्टिकुलर इस राउट के ऊपर अगर हम जाएंगे तो आ, हमें वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। अभी हमें क्या करना है, जैसे बैक पैनल का हमारा जो लेआउट है, लेआउट के अंदर हमारा जो साइड बार सेक्शन है इसके अंदर हमें ऐड करने पड़ेंगे कि भाई यहाँ पे हम कमेंट्स शो करवाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसको एक को कॉपी कर लेते हैं यहाँ से और कहीं भी एक जगह हम इसको रख लेते हैं, यहाँ पे रख लेते हैं बीच में। तो यहाँ पे मैं इसको पास कर दूंगा कमेंट्स और ये हमारा राउट इसमें पास करना पड़ेगा। तो हमने यहाँ पे बेसिकली राउट नहीं दिया था, तो यहाँ पे हम पास कर सकते हैं नेम और यहाँ पे मैं लिख दूंगा इसको कमेंट डॉट इंडेक्स, ठीक है। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, आ, जो बेसिकली यहाँ पे हम जो राउट नेम दे रहे हैं यहाँ पे हम लिख देंगे कमेंट इंडेक्स, ठीक है। और यहाँ पर डैशबोर्ड की जगह कोई और आइकॉन हम देख सकते हैं, अगर हमें चेंज करना हो तो यहाँ पे हम जाएंगे मटेरियल आइकॉन पर और यहाँ से हम कोई भी एक आइकॉन उठा लेंगे जो भी हमें सही लगता हो कि कमेंट्स के लिए ठीक हो। तो इस बुक्स को या उठा सकते हैं या इसको यूज़ कर सकते हैं। इसको कॉपी कर लेते हैं यहाँ से और यहाँ पर इसको पेस्ट कर देंगे, सेव करेंगे और इस एक्टिव लिंक को यहाँ से हटा देते हैं। सेव करेंगे एक बार के लिए और यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे कमेंट्स वाला सेक्शन आ गया है। कमेंट सेक्शन पे जैसे हम जा रहे हैं तो यहाँ पर हमारा ये कमेंट्स राउट के ऊपर जा रहा है, लेकिन हमें एक एरर मिल रहा है कि comment edit is not defined, क्योंकि हमने वो राउट नहीं दिया अभी तक। तो हमें क्या करना है, हम डायरेक्टली यहाँ पे जाएंगे, कंट्रोल डी करेंगे, मतलब डुप्लीकेट करेंगे। आप अगर वी एस कोड वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो अल्ट शिफ्ट और डाउन एरो की दबा सकते हैं। तो मैं इसको एडिट यहाँ पे लिख दूंगा और ये बेसिकली मेरा जाएगा एडिट के ऊपर और स्लैश यहाँ पर हम क्या करें, बाद में राउट वगैरह को अगर हमें राउट की से हमें कोई मॉडल फाइंड करना है तो इस तरीके से हम फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा रेस कर लेते हैं, ठीक है। तो कमेंट एडिट हमारे पास अवेलेबल हो गया है। एक बार रिफ्रेश करते हैं, कमेंट डिस्ट्रॉय नहीं अवेलेबल है तो इसको भी हम बना लेते हैं। तो इसको हम क्या करेंगे, आ, ये हमारा एडिट वाला है तो ये हमारा गेट रहेगा और इसके बाद में इसको कॉपी करेंगे यहाँ से और इसके बाद में अपडेट वाला सेक्शन यहाँ पे बना लेंगे, अपडेट एंड यहाँ पर सेम रहेगा लेकिन हमारी जो रिक्वेस्ट है वो पुट रहेगी। और इसके बाद में इसी को कॉपी करेंगे और सेम इसी के ऊपर हम यहाँ पर डिलीट रख लेंगे और इसको हम डिलीट रिक्वेस्ट के अंदर कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये डिलीट रिक्वेस्ट उठाएगा और इसको करेंगे डिस्ट्रॉय एंड सेव करेंगे। यहाँ पर ये हमारा रहेगा अपडेट मेथड एंड ये हमारा रहेगा डिस्ट्रॉय मेथड, ठीक है। तो ये डिस्ट्रॉय ये मेथड हमें अभी तक बनाए नहीं है, तो आप थोड़ा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। तो डिस्ट्रॉय की स्पेलिंग गलत है और यहाँ पर भी स्पेलिंग इसकी मिस्टेक है। तो यहाँ पर आ, मतलब ये अपडेट और ये अभी तक हमने क्रिएट नहीं किए हैं और ना एडिट क्रिएट किया है, ये क्रिएट कर लेंगे, लेकिन मेन चीज़ है कि हमारा जो एरर है वो अभी एक के बार के लिए रिमूव होना चाहिए, ठीक है। तो हमारे जितने भी कमेंट्स हैं वो सारे यहाँ पे हमारे पास आ रहे हैं। तो अभी हमें क्या करना है, आ, ये कमेंट ये वाले जो मेथड है वो हम एक बार के लिए क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम करेंगे पब्लिक फंक्शन और यहाँ पे हम लिखेंगे एडिट। एडिट के अंदर हमें डायरेक्टली हमें चाहिए होगा मॉडल, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, मॉडल बाइंडिंग करेंगे, कमेंट वेरिएबल कमेंट एंड यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे रिटर्न व्यू, ठीक है, रिटर्न व्यू करेंगे यहाँ पे back panel comment edit and यहाँ पे हम पास करेंगे कॉम्पैक्ट के अंदर इसको कमेंट को, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा कमेंट अवेलेबल हो जाएगा इन द एडिट सेक्शन के अंदर। और इसके बाद में हम यहाँ पे करेंगे पब्लिक फंक्शन, नेक्स्ट हमारा रहेगा अपडेट। तो अपडेट में हम यहाँ पे पास कर देते हैं रिक्वेस्ट एंड रिक्वेस्ट के बाद में वेरिएबल रिक्वेस्ट यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा हमारा। और नेक्स्ट हमारा रहेगा वेरिएबल सॉरी कमेंट मॉडल, क्योंकि हमारी एक आईडी भी आएगी जिसको हमें फैच करना और अपडेट करना उसको। तो यहाँ पे हम इसको लिख देंगे कमेंट एंड यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो भी कमेंट आता है उसको हम अपडेट करेंगे कमेंट अपडेट एंड यहाँ पर हम क्या करेंगे, वेरिएबल रिक्वेस्ट जो भी हमारी वैल्यू है उसको हम यहाँ पे अपडेट कर देंगे, ठीक है, जो भी हम अपडेट करना चाहते हैं। और उसके बाद में रिटर्न कर देंगे response, return redirect to back या रिटर्न रीडायरेक्ट टू राउट कर देते हैं। यहाँ पे राउट में हम पास कर देंगे कमेंट का इंडेक्स मेथड, ठीक है, जो भी राउट हमारा इंडेक्स के ऊपर है वो यूआरएल यहाँ पे फैच होके ऑटोमेटिक यहाँ पे हमारा शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अच्छा रिटर्न जो रिटर्न टाइप है इसका हमें चेंज करना होगा, चेंज नहीं करना होगा, हमें टाइप हिंटिंग लगा रहे हैं तो उसकी वजह से ये थोड़ा दिक्कत कर रहा है कि हमें यहाँ पे कुछ एरर सा शो हो रहा है। तो वह कुछ एरर नहीं है, वो बेसिकली एक स्टैटिक जो रिटर्न टाइप मांग रहा है कि कौन सा रिटर्न टाइप है इसका, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट हमारा रहेगा public function function destroy destroy and यहाँ पर हमारा डायरेक्टली एक मॉडल आएगा, तो कमेंट हम पास करेंगे यहाँ पे कमेंट एंड यहाँ पर हम क्या करेंगे, वेरिएबल कमेंट को डिलीट करेंगे एंड यहाँ पर हम सेम रीडायरेक्ट करेंगे इसको, ठीक है, कॉपी करेंगे इसको, पेस्ट करेंगे और यहाँ पर ट्राई कैच का कह रहा है कि मान लो अगर ये कमेंट अवेलेबल नहीं होता है, वैसे तो ये डायरेक्टली यहीं से एरर हमें जनरेट कर देगा कि आपका ये चीज़ अवेलेबल नहीं है, मतलब वो फाउंड नहीं होता है, तो वो ऑटोमेटिक उसको डिलीट नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो लेकिन फिर भी अगर आप इसको ट्राई कैच के अंदर रखना चाहते हैं तो इस तरीके से इसको रख सकते हैं अगर आपको एरर हैंडलिंग करनी है तो, ठीक है। बाकी एरर हैंडलिंग वगैरह के ऊपर पूरा चैप्टर हम आ, मतलब पूरी सीरीज़ बनाएंगे कैसे हम laravel के अंदर कस्टम टाइप की एरर हैंडलिंग कर सकते हैं। भाई खुद का अगर कुछ ऐसा सिस्टम बना रहे हैं तो उस तरह की चीज़ें हमें रखना चाहें तो हम रख सकते हैं इसमें भी, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें हमारी हो गई है लगभग। और अभी मेन बात आती है कि हमें यहाँ पे शो क्या क्या करवाना है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ और इसको भी क्लोज़ कर देते हैं, इसको भी क्लोज़ कर देते हैं। यहाँ से वेब की भी ज़रूरत नहीं है हमें। इंडेक्स की इंडेक्स की बात आती है तो यहाँ पर अगर हम देखें तो आ, हमारे पास ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, सब की सब हमारे पास अवेलेबल हैं ये। आ, तो अभी हमें क्या चाहिए, मेनली हमें चाहिए कि पर्टिकुलर यूज़ किस बंदे ने इसको आ, हमारे यहाँ मतलब पोस्ट किया है इसको, और यहाँ पर ईमेल भी उसकी हमें चाहिए प्लस उसका कमेंट चाहिए, ठीक है। तो हमें क्या करना है, जैसे कि यहाँ पे हम बॉडी शो करवा रहे हैं तो बॉडी नहीं है वो, बेसिकली ये कमेंट है, ठीक है। सेव करेंगे, अगर इसको अभी हम रिफ्रेश करेंगे यहाँ से तो हमारे पास वो कमेंट की जो भी बॉडी है वो हाँ यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो नेम है, नेम में हम क्या करेंगे, एक इसको डुप्लीकेट करेंगे और यहाँ पे हम पास करेंगे नेम, कमेंट वाले बंदे का नेम, एंड यहाँ पर हम आ, इसको कट करेंगे और यहाँ पे पैराग्राफ में दे देते हैं इसको, और नेक्स्ट भी पैराग्राफ में दे देते हैं, और इसके अंदर हम लिख देते हैं ईमेल, ठीक है। इसको हम क्लास दे देते हैं क्योंकि हम बूटस्ट्रैप यूज़ कर रहे हैं तो हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं font weight bold, weight bold, और ये बूटस्ट्रैप से आएगा, ठीक है। सेव करेंगे इसको और यहाँ से रिफ्रेश करेंगे तो हमारा जो नेम है वो कुछ इस तरीके से दिखा रहा है और जो उसका ईमेल आईडी हमें साथ में मिल जाएगा, ठीक है। तो नेम और ईमेल आईडी हमें एक ही सेक्शन के अंदर मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हमारा सेकंड हो गया जो भी कमेंट जो भी बंदे ने किया है वो वाला, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम इसको रिफ्रेश करें तो यहाँ पे कमेंट हो गया। नेक्स्ट हमारा होगा स्टेटस, कंट्रोल डी करेंगे हम यहाँ पे, यहाँ पे हम स्टेटस रखेंगे उसका, ठीक है। तो कंट्रोल डी करते हैं इसको, सॉरी यहाँ नहीं, आ, हमें यहाँ पे कंट्रोल डी मतलब डुप्लीकेट कर रहे हैं हम, कंट्रोल डी यानी डुप्लीकेट। और अगर आप वी एस कोड यूज़ कर रहे हैं तो अल्ट शिफ्ट और डाउन एरो की प्रेस कर सकते हैं। यहाँ पे मैं स्टेटस ले रहा हूँ इसका, सेव करेंगे इसको और यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें स्टेटस भी मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मेन ये चीज़ें हो गई है हमारी। तो अभी हमें एक चीज़ और इसमें रखनी होगी, जैसे कि मान लो पर्टिकुलर किसी एक बटन पे हम क्लिक करके उसको अप्रूव कर सकें, ठीक है, कि हमें अप्रूव करना है तो डायरेक्टली उसको अप्रूव कर सकें। उसके बाद में एडिट और डिलीट वाली अलग चीज़ें हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इसको हमें अप्रूव करना है तो हम कैसे कर सकते हैं, इसको हम कॉपी करेंगे और यहाँ पे मैं पेस्ट करूँगा तो आप देखेंगे कि हमारे पास एक और बटन बन के आ जाएगा। तो यहाँ पर ये डिव हमने डायरेक्टली कॉपी की है, इसके अंदर हमें डी फ्लेक्स यूज़ किया है। तो यहाँ पर जितने भी हम डिव यूज़ करते जाएंगे एक पर्टिकुलर, जैसे कि हमारे पास यहाँ पे तीन डिव हैं और एक फॉर्म है ये, तो जैसे ये वाली चीज़ें हम यूज़ करें तो वो एक ही लाइन के अंदर हमारी आती जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको मैं एडिट कर लेता हूँ पहले वाले को, और यहाँ पर जो एडिट वाला सेक्शन है इसको हम चेंज कर लेंगे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम देंगे कि हमें वो अप्रूव करना है या उसको अप्रूव ही होगा। मान लो अगर हमारा वो पर्टिकुलर कमेंट अप्रूव नहीं है तो हम उसको शो करवाएंगे, तो ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको कट करेंगे सबसे पहले। यहाँ पे मैं इसको लिखूंगा एट द रेट इफ, और यहाँ पे मैं करूँगा वेरिएबल कमेंट का अगर status equal to equal to pending है, ठीक है, at the rate end if use करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो इस ब्लॉक के अंदर जो भी चीज़ हम रखेंगे अगर उसका कमेंट का स्टेटस मतलब पेंडिंग है, ये अगर ट्रू होता है तो ही हमारा वो ब्लॉक शो होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सेव करेंगे, मैं इसको दोबारा से यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखेंगे ये हमारे यहाँ पे सभी में ये दिखा रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमारे जितने भी कमेंट्स हैं वो सारे के सारे अभी पेंडिंग स्टेट के अंदर है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको थोड़ी सी देर में चेक करते हैं, जब हम इसके बटन को आ, पूरा फंक्शन बना लेंगे कि कैसे इसको अप्रूव वगैरह करना है, तो उसके बाद में हमें इसका पूरा पता लग जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे अप्रूव, ठीक है। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो इसका कलर है वो हम सक्सेस कर देते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा मतलब उसका पता लगेगा, जैसे ग्रीन कलर अगर हमें मिल रहा है तो हाँ भाई ये थोड़ा अप्रूवल की टाइप का है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, एक कोई चेक मार्क वाला जैसे कि डन आउटलाइन है तो इसको हम यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। ये हम कर लेंगे डन अंडरस्कोर आउटलाइन, ठीक है। सेव करेंगे इसको और यहाँ से इसको रिफ्रेश करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा लग रहा है कि चेक मार्क है और अप्रूव लिखा हुआ है, ठीक है। तो जैसे इस बटन के ऊपर क्लिक करें तो हमारा पर्टिकुलर वाला ये वाला जो कमेंट है वो अप्रूव हो जाना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इसको हम यहाँ पे चेंज करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे अप्रूव, ठीक है। तो अभी ये हमने बनाया नहीं है, ये बेसिकली थोड़ा सा चेंज है इसमें। जो हम नॉर्मली अभी तक यूज़ कर रहे आ, आ रहे हैं वो थे हमारे जो नॉर्मली इंडेक्स, एडिट, शो शो भी यूज़ नहीं किया था हमने, एडिट अपडेट हो गया और डिस्ट्रॉय वाले हो गए, ठीक है। अभी हमने एक कस्टम बनाया है, कस्टम का आपको पता लग ही गया होगा क्योंकि जो हमने अभी जो क्रिएट किए थे वो भी सेम इसी तरीके के थे, ठीक है। तो जैसे हम एडमिन के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, आ, हम इस मैं आपको इसका नया ही बना के दिखा देता हूँ कि राउट कोलन कोलन कॉपी करेंगे तो फिर वही हो जाएगा। तो गेट सॉरी गेट नहीं, यहाँ पे हम डायरेक्टली पुट रिक्वेस्ट सेंड करेंगे। यहाँ पे हम लिखेंगे कमेंट, कमेंट्स कर देते हैं इसको स्लैश, इसके बाद में वो आईडी हम पास करेंगे जो हमें चाहिए हो। जैसे कि मैं इसको डायरेक्टली पास कर दूंगा कमेंट, यहाँ पे हमारी आईडी आएगी, लेकिन हमने यहाँ पे पास किया हुआ है कमेंट, ठीक है। कमेंट हम क्यों पास कर रहे हैं, क्योंकि हम जो हमारा कंट्रोलर है वहाँ पर इसी वेरी इसी का वेरिएबल एक क्रिएट करेंगे ताकि वो एक जो हमारा मॉडल का एक इंस्टेंस हमें प्रोवाइड कर दे, ठीक है। तो यहाँ पे स्लैश लिखेंगे और यहाँ पे मैं लिखूँगा अप्रूव, ठीक है। कॉमा करेंगे यहाँ पे प्रेस और यहाँ पे हम लिखेंगे comment controller at the rate approve, ठीक है। तो ये तो आ, सिंपल काम है। अब नेक्स्ट हमारा होता है कि हमें एक राउट का नेम भी डिफाइन करना है, तो हम नेम पास करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे कमेंट डॉट अप्रूव, ठीक है। कमेंट डॉट अप्रूव यही हमने यहाँ पे पास किया था, कमेंट डॉट अप्रूव। तो यहाँ पर इसकी आईडी हम पास करें, ये आईडी हमारी इसके अंदर आ जाएगी इस पर्टिकुलर कमेंट के अंदर, और ये कमेंट इसके अंदर हमें सेंड कर देगा इस कंट्रोलर के ऊपर। तो यहाँ पर हम इस कंट्रोलर को भी ओपन कर लेते हैं एक बार के लिए, और यहाँ पे हम लगाते हैं इसको पब्लिक फंक्शन। यहाँ पर हम ये मेथड बना लेते हैं और यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमें चाहिए होगा डायरेक्टली वो मॉडल, तो यहाँ पे हम लिखेंगे वेरिएबल कमेंट और यहाँ पर इसको हम यूज़ करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये हमने यहाँ पे रखा था कमेंट, सेम नेम हमारा यहाँ पे होना चाहिए, ये बात आपको ध्यान रखनी है, शायद मैंने पहले आपको बताया भी ना हो, लेकिन ये दोनों मैच होने चाहिए तभी आपका सही से काम करेगा। laravel 8 के अंदर मेरे ख्याल से चेंजेस होंगे थोड़े बहुत, लेकिन 7 के अंदर आपको यही चीज़ें रखनी पड़ेगी, 7 6 के अंदर आपको यही चीज़ें रखनी है, ठीक है। 6 के अंदर आपको राउट की देनी पड़ेगी, आप डायरेक्टली इसको पास नहीं कर सकते। जैसे कि मान लो अगर आप स्लग से उठा रहे हैं, इस तरीके से आपको आप इसको नहीं यूज़ कर सकते, आपको राउट की मॉडल के अंदर पास करनी पड़ती है, ठीक है। सेव करते हैं इसको। तो यहाँ पर आ, अभी हम पर्टिकुलर कमेंट को चेक करेंगे कि if variable comment का status is equal to equal to अगर पेंडिंग है, ठीक है, अगर equal to equal to pending है तो हम क्या करेंगे, variable comment status is equal to approve, ठीक है, अप्रूव। एंड यहाँ पे वेरिएबल कमेंट को हम सेव कर लेंगे, सेव एंड यहाँ पे सेव करने के बाद में यहाँ से हम रिटर्न कर देंगे, रिटर्न सॉरी रिटर्न रीडायरेक्ट टू राउट एंड यहाँ पे राउट हम पास कर देंगे कमेंट इंडेक्स, यहाँ पे विद हम सेंड कर देंगे साथ में विद, यहाँ पे मैं लिखूंगा सक्सेस कमेंट, सॉरी इसमें हमें स्ट्रिंग पास करना है तो हम लिखेंगे कमेंट अप्रूव्ड, ठीक है। और यहाँ पे सेव करेंगे और अदरवाइज हमें क्या करना है, एल्स हम रिटर्न करेंगे। यहाँ पे रीडायरेक्ट हमें सेम करना है लेकिन हमारा जो मैसेज है वो यहाँ पर एरर रहेगा, ठीक है, एरर ऑलरेडी अप्रूव्ड, ठीक है। सेव करेंगे इसको और यहाँ पर इसको थोड़ी ड्रेस कर लेते हैं। ओके, यहाँ पे हमने ओके यहाँ पे हमारा एरो हट गया है तो इसको मैं यहाँ से चेंज कर लेता हूँ और यहाँ पर, ठीक है, सेव करते हैं। और अभी क्या करेंगे, इसको यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे, देखते हैं कोई एरर नहीं है। तो यहाँ पे अप्रूव पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ओके हमें एरर मिल रहा है, get method is not supported for this route, ठीक है, सपोर्टेड मेथड इज पुट, ठीक है। तो हमने यहाँ पे कुछ चेंज करने पड़ेंगे कि हम डायरेक्टली जैसे कि एच आर एफ से हम सेंड कर रहे हैं तो हम डायरेक्टली उसको सेंड नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, एक फॉर्म चाहिए होगा। तो यहाँ पर जैसे कि ये एक्शन हमने यहाँ पे प्रोवाइड किया है, सेम उसी तरीके से हमें एक्शन प्रोवाइड करने होंगे। तो मैं इसको कॉपी कर लूँगा उसकी बजाय और इस डिव की जगह इसको हम यहाँ पे रख लेते हैं और यहाँ पे कमेंट डिस्ट्रॉय की जगह हम अप्रूव पास करेंगे, ठीक है। और इस डिव को यहाँ से रिमूव कर देते हैं और यहाँ पर हमारा जो डेंजर की जगह है यहाँ पे सक्सेस रहेगा और यहाँ पे डिलीट की जगह हम यूज़ करेंगे डन अंडरस्कोर आउटलाइन एंड यहाँ पर हमारा रहेगा डन आउटलाइन की जगह डिलीट की जगह हमारा रहेगा अप्रूव, ठीक है। और ये डिलीट जो मेथड है हमारा, ये डिलीट मेथड हम यहाँ से चेंज करेंगे और इसको लिख देंगे पुट मेथड, ठीक है। सेव करेंगे इसको, फिर से एक बार रिफ्रेश करते हैं और अप्रूव पे क्लिक करते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कमेंट अप्रूव हो गया हमारा और यहाँ पर भी हमारा जो आई जो हमारा बटन है वो यहाँ पे डिसअपियर हो गया है, ठीक है। तो अगर उसी रिक्वेस्ट को किसी भी तरीके से अगर हम दोबारा सेंड करेंगे तो हमें एरर मिलेगा कि आपका जो कमेंट है वो ऑलरेडी अप्रूव्ड है, ठीक है। तो इस तरीके से हम किसी भी कमेंट को अप्रूव कर सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियो में हम रखेंगे कि इस पर्टिकुलर कमेंट को एडिट करके हम उसको फिर से अपडेट करेंगे और अपडेट करने के बाद में फिर उसको अप्रूवल देंगे, ठीक है। तो ये मेरे ख्याल से वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, तो नेक्स्ट वीडियो में इस चीज़ को रखेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। कोडिंग करते रहिए, मज़े में रहिए, तब तक के लिए बाय बाय।